तो मैंने इससे पहले भी एक क्लास ली हुई थी जिसमें मैंने कि आपको ग्रोथ एंड डेपलेपमेंट की थोड़ी बेसिक चीजे बताई है जिसमें से मैंने डेपलेपमेंट को बहुत अच्छे से डिसक्राइब पी किया है जिसका पार्ट टू आने वाला मतब पार्ट उसमें बहुत सारी चीजे एक क्लियाटी आपको समझ में आ जाएगी तो हम लोग जो आज सेकेंड पार्ट है हमारा व्रिद्धी यानि ग्रोथ उसको अच्छे से देखेंगे और इसमें भी डेपलेपमेंट की स्टेजेज अगरे सब भी हम लोग देखेंगे जो कि बहुत चेक आउट इस सेटेट इन्फोरमेशन तो आएए देखते हैं ग्रोथ क्या है ग्रोथ हमारा क्या है बैसिकली इमने बताया था ग्रोथ हमारा क्या होता है जो हमारी मातरात्मक परिवर्तन होती है जैसे हाइट वेट और बढ़ना छोटा होना बढ़ा होना मोटा होना पतल की एक छोटा हिस्सा है मतलब यह development का एक छोटा हिस्सा है और परिपक्ता भी विकास का ही इसा अर्था domain है यानि की maturity भी development का ही एक हिस्सा है तो जायजवाद development almost सारी शाय जाती है तो maturity भी आ जाती है जो कि उसका domain है और जो आपका maturity है वो environmental heritage का भी heredity से direct संबंद रखता है heredity और environmental का भी क्या growth and development में use है उसको मैं आगे बताऊँ कि आपको तो आप ऐसे देखते रहिएगा तो परिपक्ता maturity highly मतलब यह दिखाया है कि highly related to heredity यानि के अनुवाशित्ता से बहुत जादा related है maturity यानि इसमें ये बताया गया है कि जो आपके parents या फिर जो अनुवाशिक पीड़ी दर पीड़ी जैसे maturity आपके घर में या फिर बदिवार में रही है वैसे ही आगे भी रहेगी growth में quantitative changes होते हैं यानि मातरात्म का भी मैंने बता है मातरात्म क्या होता है इसको देख लेते हैं quantitative structures change होता है वो जो जिससे हम लोग माप सकते हों या फिर जिससे measure कर सकते हों जैसे मोटा होना पतला होना लंबा होना आकार में वृति छोटा होना आदी ये सारी चैशे जो हम लोग एक तरीके से माप सकते हैं या उसकी गढ़ना कर सकते हैं क्या वेट है तो वेट हम केजिस में नाप सकते हैं कि हाँ डिजन में नाप सकते हैं लेकि नाप सकते हैं लंबाई कितनी है मेटर सेंटिमेटर में नाप सकते हैं पतला कितना है वो बंदा या मुटा कितना है, उसका आकार कैसा है, गोला है, पत्ला है, नुटा है, जैसा है, तो यह सारी चीज़, चीज़े quantitative changes होती है, जो कि कुरोद के अंतर रत आती है, quantitative का एर्थ होता है, तो एक इंसान लंबा होता नहीं रहेगा या फिर एक टाइम बाद हर चीज या फिर मोटा हो रहा है तो प्रॉपर मोटा होता जाएगा तो एक टाइम आएगा कि वो बहुत जादा ओवर वेटेज हो जाएगा जो ये नहीं हो सकता है तो यह कह रहा है कि growth एक time के बाद रुख जाती है अजब कि जो विकास होती है वो हमारी गर्व से cover तक चलती है यह warm to tom यानि कि यह वाला point गर्व से cover तक यह वाली point बहुत पुछी जाती है तो आपको देख सकता है कि गर्व से cover तक इसको अच्छे से ध्यान से देखेगा की प्रक्रिया है और फृति को इकाई यह जैसे बताई unit kg, inches, cm आती के तहट मापा जा सकता है जबकि विकास के हर पहली को नहीं मापा जा सकता है विकास को क्या आप किसी को देख करके आप बता सकते उसके mind में क्या चल रहा है या फिर ओक क्या सोच रहा है क्योंकि विकास के अंतरगरत आपका 4 stages होते हैं जो कि मैंने इसे पहले वाले वीडियो में पढ़ाया है cognitive, physical, emotional और sociology इसारी चीज़े आपका किसमें विकास के अंतरगरत यानि development के अंतरगरत आ सकता है जो कि हम लोग किसी भी वैक्ति को देख करके माप नहीं सकते हैं तो फिर ये आती है विकास के अंतरगरत फिर विकास का केवल आकलन assessment किया जा सकता है मतलब कि बंदे को देख करके आकलन की सिर्फ किया जा सकता है कि अगर other person को देखा जाए कि उसके mind में क्या चल ला है बहुत सारे लोग होते हैं कि हाँ अच्छा इसका मन अगर वो कुछ नहीं भी बोला है फिर भी समन में आ जाता है कि अच्छा इस बात से खुश है या इस बात से वो दुखी है या फिर ऐसा कुछ हो सकता है यह मतलब कि विकास को हम लोग आकलन कर सकते हैं किवल माप सकते हैं जैसे चेस का खेलना विकास का एक हिस्सा है अब कोई बंदा चेस खेलना है तो अपना माइंड कहां कैसे लगा रहा है तो अगला वाला परसन जान नहीं पाएगा वो इक्सैक्ट हो चिने कर सकता है कि हाँ यह अभी यही करने वाला है पस वो आकलन लगा सकता है देख कर कि आकलन लगाएगा कि हाँ अगर यह ऐसा करता है चसमे अगर यह पारी राजा को आगे किया या फिर सिपाई को तो यह ऐसा से कर सकता है तो सिर्फ आकलन लगा सकता है वही लंबाई बढ़ना प्रिधी का है यानि कि जो हाइट वेट बढ़ना यह हमारा पृत्थी का example ले सकते हैं नेक्स देखें अब difference between growth and development अब क्या दोनों में वो है difference देख लेते हैं इधर है आपका growth growth के है मातरात्मक या परिणात्मक परिवर्टन होते हैं structural and quantitative changes होते हैं अभी मैंने बताया just कि मातरात्मक परिवर्ट परिणात्मक आपको अभी just बताया है कि हाँ जिसमें height, weight, quantity वेगरे इसमें just हो weight बढ़े या जो भी हो इसे हम लोग क्या कहते हैं मापा जा सकता हो growth कहलाता है और development क्या है परिणात्मक के सांसरत गुरात्मक परिवर्टन भी होता है जो structural structural के सांसरत functional area भी उसकी quantitative changes भी होते हैं मतलब कि दोनों साइट से इसका परिवर्टन होता है development का फिर आता है growth में विद्धी सम्मानित सरीर सारीरिक परिवर्टन से सम्बंदित है related to physical changes यानि कि जो growth होता है हमारा वो physical changes से यह depend करता है कि जैसे मोटा होना पतला होना लंबा चोड़ा यह सारी चीजे जो body से related हो या सारीरिक सम्मन जिससे हो सारीरिक सम्मन करता है physical changes होते है वो हमारा growth में होता है पर आता है यह विकास का आशिष development में क्या होता है यह आपका आशिष सरीर के विबिन शारीरिक मानशिक और वैवारिक संगठन से होता है यानि कि जो development होता है वो हमारा physically, mentally और emotionally हर टाइप से यह हम लोग का changes करता है mind को हमीज़ा जीवन परियान चलता है और growth में क्या है वृध्धी काम आपर सही से किया जा सकता है क्योंकि यह संकुचित narrow domain है यानि कि यह बहुत संकुचित है छोटा है, narrow है और जबकि यह deployment होता है यह broad होता है यानि कि बहुत ज़्यादा इसकी बड़ी जैसे कि वृध्धी को मापा जा सकता है क्योंकि यह संकुचित छोटी चोटा है और यह जो development होता है यह विकास का मापन कठीन है यानि इसको मापन नहीं जा सकता है और इसका आकलन करते हैं क्योंकि विकास का रूप व्यापक है यानि कि बहुत बड़ा होता है जिसके किसी का मन आप तो पढ़ नहीं सकते हैं, उसके मन में क्या चल रहा है, या socially वो क्या सोच रहा है, क्या नहीं सोच रहा है, उसके मन में क्या चल रहा है, उसके दिमाग में क्या चल रहा है, ये सारी चीज़ें हम लोग नहीं पढ़ सकते हैं, तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर, development के अंदर गत आती है नेक्स देखते हैं फोर्थ पॉइंट है ग्रोथ में वृद्धी में संराचनात्मक परिवर्थन शामिल है और एक समय के बाद यह रुख जाती है जो कि एक टाइम के बाद वो रुख जाती है ग्रोथ नहीं करती है और डपलप्मेंट में क्या होता है विकास में परि माइन को इंक्लूट कर ले कि हर टाइम बच्चा एक टाइम के बाद बहुख ज़ाएदा उसका माइन इन्प्रूब होता है कहते है न बड़े लुग किया रहे इसको जैसे बड़ा हो रह होता रहीए घृण फिर आता है एक नोट इसको देख लेते हैं संप्रदय का विकास संग्या नात्मक विकाश कानफर संक्रत्य चीज को टेक यह कैसे उसको चीज को प्रतिक बननां उसका और हम और हम लोग को पताwoo की कास्ट दिमाग से बनता हमारा हेट से डिलेटेड होता है यानि कि दिमाग से मस्थिक से और मस्थिक किसी भी चीज को हम concept बनाएंगे तो मस्थिक से ही बनाएंगे ना कि दिल और दिमाग और copy pen से बनाएंगे ठीक है exactly next देख लेते हैं हम लोग अब यह जो main stages of development में पढ़ाने जा रही हो यह बहुत जादा important है इसमें से minimum दो questions तो जरूर आने हैं और इस से अधिक भी आ सकते हैं तो देख लेते हैं तो पहला है हमारा efficiency yearly childhood, later childhood और adolescence यह है फिर अब आता है कि जो आपका yearly childhood और letter childhood है यह यह दोनों हमारा बाले आवस्था के अंतर गयता आता है यानि कि बाले आवस्था को दो parts में divide करेंगे तो हमारा बाले आवस्था को दो parts में divide करेंगे तो yearly childhood और letter childhood आएगा ineffances मतलब 6 आवस्था होता है 0 से 2 वस्था होता है 0 इसलिए बोला जाता है क्योंकि जब तक बच्चा 365 दिन का नहीं हो जाता है जब तक उसे 0 वस्था बोला जाएगा ना कि कुछ और बोला जाएगा लेटर चाइल्ड होड़ आपका 6 से 12 वर्ष होता है फिर आता है लास्ट है अडॉलेसिंस की 16 वर्ष होता है यानि जो की 12 से 18 वर्ष होता है तो और इसमें एक चीज़ मैं आपको बता देती हूँ कि जो ये चारो स्टेजेस हैं ये जरूरी नहीं की चारी ये बहुत सारे विक्यानिक थे जो की अपना अलग-अलग मत दिये हैं जो किसी ने 2 बताया है किसी ने 4 बताया है किसी ने 7-8 बताया है तो ये अपने कॉर्डिंग वैसे में यही है वैसे 3 है एफिशेंशी और बाले वस्ता बाले वस्ता के अंतरगत दो आते हैं जो कि इसको 4 पार्ट्स में डिवाइट कर दिया गया है और एडुलेस ये है 4 पार्ट्स है इसके फिर कुछ नोट्स देख लेते हैं किया है WHO का मानना है कि 10 से 19 वर्स का आयू किसोरा वस्ता के जो रियल है वो 12 से 18 वर्ष होती है तो इसको दिहान रखेंगे बहुत अच्छा ये पॉइंट है कभी कभी कुछिंस पूछ लेता है फिर नोट करते हैं ये इतना इंपॉर्टन नहीं है वर फिर भी आपकी जानकरी के लिए बता दूँ मैं आपको शैशा अवस्था के पहले ही एक अवस्था होती है जिसे प्रसावपूर अवस्था कहते हैं इस अवस्था में बच्चा गर्व मा के पेट में होता है इसका समय अंतराल कर्वधान के जन्मक नौ से नौ महीना दस दिन तक होता है इस अवस्था का पुर्व विकास गर्वती मा पर निर्बर करता है यानि कि यह वो अवस्था है जो जब बच्चा पेट में रहता है और मा इसका कोई मतलब 9 महिना 10 दिन या 270 दिन या 40 सब्था होता है तो यह उतना important नहीं है फिर भी जान लीजे आपके हाँ एक stage होती है जो कि बच्चा पेट में रहता है तब उसको प्रसवपूर अवस्था कहते हैं नेक्स देख लेते हैं अब 6 अवस्था क्या होती है आप 6 अवस्था को अच्छे से define कर लेते हैं प्लीज इसको आप skip मत करिएगा पूरा देखिएगा क्योंकि इसमें से दो minimum question पूछे जाता है और maximum तो 6-7 तो मान के चलिए शर्शा अवस्था ही पूछ देता है मतलि से कि इतनी सारी अवस्थाओं में का year ही पूछ लेता है किसी किस question में तो इसलिए प्लीज इसको ध्यान से देखिएगा अब शर्शा वस्था में किया जन्म से लेकर के दो वर्श तक क्या वस्था होती है यही जीरो से दो वर्श तक क्या वस्था होती है शर्शा वस्था इसमें ग्यान इंदरियों senses से सिखता है यानि कि जो बच्चा है वो ग्यान इंद्रियों से सिखता है यानि किसी को touch करके किसी को देख करके किसी को feel करके अपनी आँखे से देखता है चूता है यानि कि उसमें बच्चा जो भी है अपना हाथ पर घुमा के touch करके सब को तब सीखता है फिर इसे motor actions गति क्रिया करके सीखता है प्याजे कभी कहना है यानि इसमें प्याजे भी कहते हैं कि बच्चा जो है वो motor actions सीखता है अभी मैंने इसके पहले वाले lecture में आपको बहुत अच्छे से explain किया है कि motor actions क्या होता है तो इसको एक पर देख लिजे motor actions को दो parts में डिवाइड किया गया था fine motor और gross motor fine motor में होता है कि बहुत बड़ी muscles का यूज़ के जाता है जैसे हाथ पैर मुँ और हाथ पैर मुँ का मारना और fine motor में fine हो गया gross motor में आपको बहुत sthul से यानि कि बहुत भारिकी से काम करना होता है चीजों को बहुत कम muscles में जिसे कि लिखना पढ़ना अची writing बनाना drawing बनाना यह सारी चीजे gross motor के अंसर गताती है तो आप यह motor action वाला बहुत अच्छे सा आप जाकर कि कौन सी अवस्ता कही थी तो उसमें motor actions option में होता है तो आप टिक कर सकते हैं और यह sensitive period होता है खतरे से भड़ा होता है इसमें बच्चों की बहुत सारी maximum बच्चों की देत इसी अवस्ता में होती है किसी को बिमारी होती है या फिर किसी को गेदने से हो जाती है या फिर बहुत सारी problem इसी अवस्ता में होती है तो यह बहुत sensitive period होता है खतरे से भड़ा होता है इसमें physical development बहुत तेजिस होता है mental development भी fast होता है और almost सारे सारे अवस्ताओं में physical development तेजिस ही होता है फिर देख लेते पुना वृत्ति, प्रयास वत रूटिपूर, वहवार वस्तु की प्रधानता, छुटे छुटे शब्द का प्रयोग आती है, मतलब इसमें बच्चा गलतियां करता है, सिकता है, प्रयास करता है, यानि खड़ा होता है, खड़े उनने का प्रयास करेगा, फिर गिरेगा, उठ बैठेगा, इस सारी चीजे वस्तु की प्रधानता, मतलब कि वह अपनी चीजों को अपने पास रखेगा, उसको ज्यादा इंप्वार्टेंस देगा, खेलने के उतने वाली चीजों को, छुटे-चुटे सब्दों का प्रयोग करेगा, मा, पा, खा, खा, खाना, पाना, ऐस करके जो छुटी-चुटी चीजे को सीख पाएगा, फिर नेक्स देखते हैं, फिर आता है पुरे और बाले अवस्ता, दो से च्छे वस्त, यानि यली चाइल्डूट, ये दो से च्छे वस्त तक की अवस्ता है, और इसको प्लीज ध्यान से रख, देखिएगा, ये सारी च अवस्ता होती है, तो पुरे बाले अवस्ता होती है, इसी को प्लीज भी बोला जाता है, इस अवस्ता में बालक का अधिकांश वहवाद, जिद्धी हो, वेरो धात्मक, आग्या ना मानने वाला होता है, यानि कि इस अवस्ता में बच्चा बहुत जिद्धी होता है, बहु इस अवस्था में बालकों में जो सम्वेक देखने को मिलता है वह है क्रोध, डर, खुशी, दो खुशा आती है इसमें मतलब अल्मोस्ट सारी चीजे बच्चा करता है कि वो क्रोध भी होता है, गुसा भी होता है, डर भी रहता है इसमें fastest language development होती है fastest language development है, इसमें बच्चा बहुत तेजी से language को बहुत तेजी से adopt करता है, सीखता है नकल करके सीखने वाला है, इसमें बच्चा बहुत जल्दी नकल करता है, किसी दूसरे को देख करके और भाशा द्विकास के लिए पूर उपाला है, वस्ता sensitive critical fastest language development सम्वेद शील यानि इसमें वही बताया गया है, कि बहुत sensitive होता है language को सीखना, क्योंकि इसमें बच्चा बहुत सारी चीज़े सीख लेता है, बहुत बच्च के बोलना होता है, कि हाँ, मम्य पपा जो बोल दिये वही सीख ले या फिर डोरिमोन देख रहा है, उसकी नकल कर ले रहा है, इ ये सारी चीज़े बहुत ध्यान में रखनी चाहिए, तो इसमें बच्चा बहुत जल्दी चीज़ों को एडॉप्ट करता है, शोशल से, नक्स देखते हैं, उत्तर बाले अवस्था, लेटर, चाइल्ड होड, छे से बारा वर्स, छे से बारा वर्स तक ये अवस्था होती ह इस अवस्था में बालक उसकुल जाना प्रारंब कर देता है, बालक शरारती अधिक करता है, समू में रहना पसंद करता है, इसमें टोली अवस्था, इसको गैंग एज भी बोला जाता है, और इसको गेम एज भी बोला जाता है, स्पोर्ट से, अलिमेंटरी स्कुल एज होत इसमें बच्चा प्रॉपर जाना स्टार्ट कर देता है बालक स्वैम से संबंधित बाते अधिक करता है इसमें बच्चा अपने आप से पूसता है ज्यादा टाइम अपने बालकों में जिग्यास जिग्यासा की प्रवती बनी रहती है इसमें बच्चा बहुत जिग्यासी होता है, हर चीज को जानने के कोशिश करता है कि ये कैसे है, ये कैसे नहीं हुआ, ये कैसा है, कैसे नहीं हुआ और इसमें जो friendship होती है वो long term friendship होती है long term friendship page वाली होते हैं बोलते हैं childhood वाला मेरा friend है ऐसा होता है जो कि बहुत अच्छा माना जाता है physical development बहुत थोड़ा slow हो जाता है इसमें motor development fast होता है इसमें मतलब कि motor development में अभी मैंने बता है कि आपको ये देखना ही पड़ेगा क्योंकि motor development बहुत जरूरी है देखना कि fine motor क्या होता है gross motor क्या होता है तो इसमें बहुत तेज़े से increase होता है और हाँ ये तीन पॉइंट ज़रूर नोट करेगा erection erection के अनुसार और पियाजे के अनुसार और फारेड़े के अनुसार ये तीन कभी कभी पूच देता है erection के अनुसार industrial versus infinity वाली age होती है इसमें मतलब कि erection ने बोला है कि industrial age इसलिए कहा है कि बच्चा इस age में वो school जाना प्राड़म करता है और पियाजे का मतलब है conscret operational यानि कि इसमें बच्चा अपनी यवस्था है change करता रहता है और कुछ न कुछ आगे बढ़ता रहता है सीखता रहता है और फारेड़े के अनुसार है latency age इसमें बच्चा active वोकल के आगे बढ़ता रहता है तो ये सारी चीज़ा सीख लीजेगा आप लोग next देखते हैं और ये तीन पॉइंट अच्छे से पढ़ लीजेगा क्यों कि इसमें से कुछन पूछते है क्या रहते के अनुसार वो तरह बाला है वस्था को क्या बुला गया या industrial age कौन सा होता है या concrete कौन सा होता है concrete option किस नहीं दिया है पियाजे नहीं दिया है तो अभी पियाजे वाई गुसकी सब पढ़ेंगे तो उसमें सारी चीज़े हैं तब हम लोग काफी अच्छे से पढ़ेंगे फिर क्रिशोर अवस्था है अडॉलेंस 12-18 वर्स यह अवस्था 12-18 वर्स 18 वर्स के लिए के मानी जाती है traditional period होता है परिवर्तन काल होता है golden period होता है stress और storm होता है तनाव और तुफ़ान के अवस्था होती है stantly hall के द्वारा stantly hall के द्वारा इनका कहना है कि कि जो होती है यह जो golden period होता है सबसे critical एक तरीकी से समझ लिए सबसे critical अवस्था कौन से होते है किशोरा अवस्था है इसमें बच्चे बन भी जाते हैं और बच्चे पिगड़ भी जाते हैं जिसको बहुत अच्छा जंगती मिलना होगा तो बहुत अच्छा कर जाएगा जिसको बहुत बिकार गाइडिनस भिला होता है जो कि अपने मन को नहीं कंट्रोल कर पता है वो तो बिकार भी बन जाता है तो ये अवस्था बना भी देती है और पिकार भी देती है तो इसी लिए बुला जाता है ये बहुत golden period होता है जो बच्चा सीखना चाहता है जो बच्चा आके कुछ पाना चाहता है उसके लिए बहुत golden opportunity होती है इसको achieve करने के लिए और ये stress और storm की भी होती है तनाव और तुफान की भी age होती है इसमें बच्चा बहुत confused भी रहता है बहुत इस्ट्रेस में भी रहता है कि हाँ वो आगे क्या करे क्या ना करे और ये leadership skill होती है lack of emotion stability होती है इसमें बहुत ज़्यादा बच्चा emotional हो जाता है या फिर emotional की कमी हो ज bridge period होता है ना तो ये childhood period रहता है ना ये किस होरा आवस्ता ही होता है ना प्योर age होती है ये बहुत beach वाली age होती है इसलिए इसको bridge period भी बोला जाता है इसको ध्यान से पड़ेगा questions आते हैं कि bridge period किसे बोला जाता है तो ये देख लिजगा bridge period हमारा किस होरा आवस्ता को कहते ह फिर नेक्स्ट है आइडेंटिटिस क्राइस का अर्थ होता है कि बच्चा यह ढूंड रहा है कि मैं हूं कौन एरिक एरिक्सन का कहना था है कि इसमें आइडेंटिक क्राइस का अर्थ भी होता है कि इसमें बच्चा अपने आप से पूछता है कि मैं हूं कौन तो यह बहुत बड़ी समच्चा होती है कि इसमें बच्चा अपने आपको धूढने की कोशिश करता है अपने आपको सम्हालने की कोशिश करता है बहुत बड़ी चीज होती है इस अवस्था में कि शुरू में महत्पोर शारिक, समाजिक समयगात्मक और संगयानात्मक विकाश होता है मैंने इस बता है कि इसमें पूरे चारो जो डेपलेपेंट होते हैं फिजिकल और क्या बोलते हैं शोशल और कॉंगनेटिव और संविगात्मक और संगयानात्मक दोनों टाइपस के सारे परिवर्दन होते हैं इसके अदर इस सवस्था में ऊची अकांचाय कलपनाय नहीं आदते वहवार में भटकाव आदी देखा जाता है वही जस्ट पताया है कि इसमें अगर कोई बच्चा इसमें बहुत सारे बच्ची को तमना होती है कि मैं क्या से क्या कर ले अकांचाय हो जी अकांचाय होती है कलपनाय बहुत अच्छी होती है नहीं आदते इसमें बहुत सारी सीजियों सीखता है बच्चा इंक्लूट करता है वहवार में भटकाव आदी देखा जाता है इसमें सबसे ज़्यादा भटका वाली situation इसी age में होती है next देखते है अभी जस्ट मैंने बताया कि bridge यानि pull इसमें ना बच्छे childhood का होता है ना adult का होता है तो जो bridge pull होता है वो आपका adolescence कहलाता है यानि कि कि सोरा आवस्ताप वाले period कहलाता है तो ये जिद्धान रखेगा फिर आते हैं nature ये heredity और environment तो heredity आपका nature से related होता है environment nutrient से related होता है तो heredity क्या होता है या अनुवाशिक्ता जो कि statics बोला जाता है environment dynamics बोला जाता है तो बच्चे के अंदर heredity का भी होता है जो कि heredity growth के अंतर गताती है और environmental आपका विकास के अंतर गताता क्योंकि वातावरेंट से बहुत सारी चीज़े जहां जाएगा बच्चा वहाँ कैसा वातावरेंट कैसा नहीं है कोई भी कोई other person भी अगर किसी भी situation में जाता है या किसी भी वातावरेंट में जाता है तो वहाँ से बहुत सारी चीज़े सीखता है जो क्यों development हो तो heredity और environment का मतलब समझ में आई कहा है कि heredity growth से related है और environment हमारा development से related है next देखते है यह जस्ट मैंने बता है heredity और environment ता इससे question जो रोब पुसता है please confuse नहीं होईएगा कि heredity plus environment नहीं होता है तो बहुत साई लोग यह गल्ती कर देते है कि plus होता है एक दूसरे को plus किया जाता है जबकि नहीं एक दूसरे को गुड़ज होता है यानि कि multiplication होता है heredity multiply by environment होता है that heredity और वातावरेंट विकास के पराबर के हकदार होते है फिर heredity fix होता है मतलब statics होता है स्थाई होता है और environment changeable होता है जैसे मैंने बता है कि एक जगह से दूसरे जगह जाना other place होना change होना यहां का बातावरेंट कुछ और है दूसरे जगह का बातावरेंट कुछ और है जैसे जमू एंड कश्मिर हो गया आपका उतरप्रद आप मान लीजे कि UP में है फिर डारेक्ट आपको जमू कश्मिर फिज देते तो वहां का बातावरेंट कुछ और होगा है और heredity आपकी fixed होती है तो heredity can best viewed as something that set a range basic within the individual development is actually shaped by the support and opportunity of the environment तो ये heredity का best example है कि support और opportunity of the environment कुछ ही होता है next देखते है principle of development तो ये सारी चीज़े देखेंगे पर डपलेप्मेंट is continuously यानि कि deployment हमेंसा सतत है जो हमेंसा चलती ही रहती है कभी रुकती नहीं है deployment is sequentially orderly यानि कि एक क्रम कहनुसार होती है जैसे फिजिकल डपलेमेंट होना पहले आपका संगयन आत्मक होता है है जैसे स्टार्ट होता है फिर फिजिकल होगा फिर उसके बाद आपका emotional होगा शोचल होगा इमोशनल होगा इस टाइप के सारी चीज़े क्रमित कहनुसार होती है rate of development various person to persons विकास के दर भिन भिन होती है यानि कि कब कहां कैसे किस टाइप का विकास हो जाए कोई guarantee नहीं है कोई social में रह करके development होता है कोई other development होता है हर टाइप का अलग अलग होता है development proceed for general to specific समान से विसिष्ट होता है यानि कि normal से विसिष्ट होता है यानि कि पहले बच्चा कोई भी चीज़ सीख रहा तो पहले normally सिखेगा A, B, C, D फिर उसमें वो pro बनता है यानि कि बहुत सारी चीज़ सीखता है फिर आता है next growth and development is the product of both heredity and environment तो यह growth and development product किसका होता है heredity और environment का यानि कि D is equal to D हमारे यहाँ पे development है is equal to H into E यानि कि heredity into environment यह दोनों का development हमारा multiple होता है तो यह सारी चीज़े भूलिएगा नहीं यह बहुत ज़्यादा important होता है heredity और यह वाला तो there is a constant interactions between all factors of development तो यह बोला है कि हर एक जो deployment का हर एक जो factor होता है एक दूसरे से constant interaction करते हैं यानि जैसे cognitive हो गया cognitive का social से हो गया तो सब एक दूसरे से interaction करते रहते हैं तो all types of development are interrelated है इसमें भी बोला है कि जो PC यह है physical, physical, cognitive, social, emotional वाला जो है types इसके यह interrelated है सब एक दूसरे पे ही निर्भर करते हैं तो यह है principle of development आपको I hope समझ में आया होगा फिर next video हम next class में पढ़ेंगे जिसमें कि हम लोग एक individual difference के बारे में पढ़ेंगे प्लीज मेरी वीडियो आपको अगर पसंद आयो तो do like and subscribe इसमें सारी information आपको सीटेट से related सारी questions मिलेंगे अभी मैं आके चलके आपको previous year के questions भी कराऊंगे हर एक चेज आपको provide कराऊंगे प्लीज अगर वीडियो पसंद आयो तो please like and subscribe जरूर करेगा Thank you so much